सो हेलो गाइज, आज मैं आपको free energy generator बना के दिखाऊंगा, जो कि बिना किसी बैटरी के और बिना किसी इलेक्ट्रिसिटी के यूज किए हुए हम इस एलईडी को ब्लो करा के दिखाएंगे। और इस फ्री इलेक्ट्रिसिटी जनरेटर से आप 220 वोल्ट एसी और 10 वाट तक का करंट इजीली ले पाओगे आउटपुट में। अभी तक दोस्तों मुझे भी ऐसा लगता था कि free energy generator बनाना पॉसिबल ही नहीं है, लेकिन मेरी काफी ज्यादा रिसर्च के बाद मैंने इस free energy generator को डिजाइन किया है। इस मशीन को मैंने ही खुद डिजाइन किया है। आप में से फिफ्टी परसेंट लोगों को इस चीज पर बिल्कुल भी बिलीव नहीं होगा, बिल्कुल सही बात भी है। लेकिन दोस्तों आज की इस वीडियो को देखने के बाद आपका सारा नजरिया बदलने वाला है। तो कुछ भी उल्टी सीधी कमेंट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, आप इस वीडियो को प्लीज से कंप्लीट देखिएगा, उसके बाद अपनी वैल्यूएबल फीडबैक जरूर दीजिएगा, क्योंकि मैंने इस पूरे कॉन्सेप्ट को और इस पूरे टॉपिक को बहुत ही ज्यादा इस वीडियो में डिटेल में बताया। तो प्लीज से इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Adi Lab Experiment.
दोस्तों इस free energy generator का बेस आप किसी भी चीज से बना सकते हैं। मैं यहाँ पर वुड का यूज कर रहा हूँ। इसके बाद आपको एक बल्ब होल्डर लेना है, जो कि आपको मार्केट में 10 से 20 रुपए का मिल जाता है। उसके बाद दो एलिवेटर क्लिप लेने हैं वायर के साथ, और इन एलिवेटर के क्लिप्स के वायर को अपने बल्ब होल्डर के साथ कनेक्ट कर देने हैं। अब इस बल्ब के होल्डर को दोस्तों हम अपने बेस के साथ कनेक्ट कर देते हैं, चिपका देते हैं। यहाँ पर हम सुपर ग्लू का यूज करेंगे इसको चिपकाने के लिए। और इसके बाद दोस्तों हमने कुछ प्लेट्स लिए इस टाइप की, आप देख सकते हैं मेटल प्लेट्स हैं, ये आपको ट्रांसफॉर्मर में इजीली मिल जाएंगी। और अगर आपको ये प्लेट्स ना मिले तो आप बाइक के स्पार्क प्लग का भी यूज कर सकते हैं। आपने बाइक के स्पार्क प्लग पर भी काफी ज्यादा free energy generator पर वीडियोस देख रखी होंगी, तो आप उसका भी यूज कर सकते हैं। तो इनको हमने तीन तीन के पेयर के साथ चिपका दिया एक साथ, और फिर इनको हम ग्लू गन की हेल्प से दोस्तों इस टाइप से लगा देंगे इस बेस के ऊपर। इन दोनों के बीच में आपको थोड़ा सा डिस्टेंस रखना है, गैप रखना है। सो अभी गाइस हमारा आधा काम तो कंप्लीट हो चुका है, जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा आधा जनरेटर बनकर रेडी हो गया है। अब जो ये हमारी एलिवेटर क्लिप्स हैं इनको हम कनेक्ट कर देते हैं दोस्तों दोनों साइड में जो हमने तीन तीन प्लेट्स लगाई थी उनके साथ, और इन प्लेट्स के ऊपर जो हमने टेपिंग कर रखी थी उसको हम हटा देते हैं। सो अभी गाइस इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करिएगा, अभी कुछ इंपॉर्टेंट स्टेप है जो आपको फॉलो करने हैं। सो अभी दोस्तों मैंने कुछ केमिकल लिया है जो कि मैं बताऊंगा वीडियो के लास्ट में ये किस टाइप का केमिकल है, किस टाइप से वर्क करता है। तो प्लीज वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, वीडियो के लास्ट में बताऊंगा इसके बारे में। तो इस पैकेट के अंदर हमें सिंपली इस टाइप का एक पेपर मिलता है जो कि हमें इन दोनों प्लेट्स के अंदर लगा देना है। और गाइज नो टेंशन रही है, मैं इस केमिकल के बारे में पूरी तरह से आपको बताऊंगा वीडियो के लास्ट में। सो अभी गाइज हमारा जो free energy generator है वो बनकर रेडी हो गया, वर्क करने के लिए तैयार हो चुका है। लेकिन दोस्तों इस प्लेट के बीच में जो गैपिंग है उसको सपोर्ट देने के लिए मैंने एक खाली पाइप लगा दी है दो, ये बीच में से बिल्कुल खाली है, आप देख सकते हैं। तो अब दोस्तों इस free energy generator को हम चला के देखते हैं किस टाइप से वर्क करता है। इसको चलाने के लिए हमें एक एलईडी की जरूरत पड़ेगी। तो दोस्तों हम 10 वाट की एलईडी का यहाँ पर यूज करेंगे, आप कितने भी वाट का यूज कर सकते हैं, ये आप देख सकते हो। मैंने यहाँ पर इस एलईडी को बल्ब होल्डर के साथ कनेक्ट कर दिया अच्छे से। और मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगा आप इस वीडियो को कंप्लीट ही देखिएगा, उसके बाद ही आप कुछ भी कॉमेंट करिएगा, क्योंकि दोस्तों आप में से जो पुराने लोग हैं वो मेरे बारे में जानते हैं। मैं कभी भी इस चैनल पर आपको फेक वीडियोस नहीं देता हूँ। तो अब यहाँ पर हमने एक मैग्नेट लिया और इस मैग्नेट को दोस्तों हम इस जनरेटर के पास को ले जाना है और जैसे हम ले जाते हैं देखते हैं आप दोस्तों हमारी जो एलईडी है वो ग्लो करने लग जा रही है। हमारा जो फ्री इलेक्ट्रिसिटी जनरेटर है वो काफी अच्छे से वर्क कर रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर कोई भी इलेक्ट्रिसिटी का वायर यहाँ पर आपको नहीं दिख रहा होगा, कोई भी यहाँ पर किसी भी टाइप का कनेक्शन नहीं है, कोई भी बैटरी इसमें नहीं लगी हुई है, फिर भी ये जो एलईडी है वर्क कर रही है काफी अच्छी तरीके से। आप देख सकते हो वीडियो के अंदर। आपने काफी बार दोस्तों इसी टाइप की वीडियोस यूट्यूब पर देखी होंगी, सेम इसी टाइप से इलेक्ट्रिसिटी फ्री इलेक्ट्रिसिटी जनरेटर वो बनाकर दिखाते हैं, इस टाइप से ही एलईडी जलाकर दिखाते हैं। सेम उसी टाइप से मैंने भी बनाकर देखा है तो ये वर्क कर रहा है। आप देख सकते हो नीचे की साइड भी कुछ भी नहीं है, कहीं पर भी कोई भी वायर आपको नहीं दिखेगा, कहीं पर भी कोई बैटरी का कनेक्शन नहीं दिखेगा, कहीं पर भी कुछ भी नहीं है दोस्तों, फिर भी ये एलईडी कैसे ब्लो कर रही है। और अभी मैं आपको एलईडी भी चेक करा के दिखा देता हूँ। एलईडी में कुछ भी फॉल्ट नहीं है, आप देख सकते हो दोस्तों, कुछ भी इसमें हमने जुगाड़बाजी नहीं की हुई है, आप देख सकते हो। क्योंकि दोस्तों काफी वीडियोस में आपने देखा होगा वो लोग एलईडी में कुछ जुगाड़ उगाड़ करके चला देते हैं। तो अभी दोस्तों हम आते हैं अपने फाइनल पॉइंट पे, क्या free energy बनाना वाकई में ही पॉसिबल है? आपने काफी वीडियोस देखी होंगी यूट्यूब पर और आप उन्हीं वीडियोस को देखकर उनसे इंस्पायर होकर ये वीडियो भी देख रहे हो, क्योंकि मैं हर एक प्रोजेक्ट के बारे में आपको हिंदी में समझाता हूं और डिटेल में समझाता हूं, कभी भी फेक इन्फॉर्मेशन आपको नहीं देता हूं, हमेशा रियलिटी आपको बताता हूं। तो थैंक यू उन लोगों का जो यहाँ तक इस वीडियो को देखने आए हैं। तो गाइज मैं आपको एक पॉइंट क्लियर कर देता हूँ, free energy एग्जिस्ट नहीं करती। ये आप देख सकते हो एलईडी को हम खोल कर देखते हैं इसके अंदर क्या लगा हुआ है। तो इस एलईडी के अंदर एक 12 वोल्ट की एलईडी, छोटी एलईडी हमने यहाँ पर फिक्स कर दी है। इसमें जो पहले का मैकेनिज्म लगा हुआ था जो कि एसी पर काम करता है उसे हमने निकाल कर फेंक दिया और इसके अंदर एक बैटरी हमने लगा दी 9 वोल्ट की और इसको हमने कुछ इस तरीके से कनेक्ट किया है कि इसे बल्ब होल्डर में लगाने के बाद जो इसके प्रॉप्स निकल रहे हैं, जो एलिवेटर क्लिप के वायर्स निकल रहे हैं, इसके अंदर हमने एक पाइप के अंदर एक सेंसर लगा दिया था जिसे वीड स्विच बोला जाता है, जिसका काम होता है दोस्तों मैग्नेट के पास आते ही वो अपना वर्क करना शुरू कर देता है, वो लाइन इन कर देता है जैसे ही मैग्नेट उसके करीब आती है। तो शायद अब आप लोग समझ गए होंगे दोस्तों कैसे आपका अभी तक पागल बनाया जा रहा था free energy को लेकर। इस REED Switch के पास मैग्नेट को ले जाया जाता है, वैसे ये लाइन को इन कर देता है, फिर उसके बाद वो एलईडी जलने लग जाती है और हम पागल बन जाते हैं और वीडियो को कर देते हैं उसकी लाइक, जिससे कि वो वीडियो हो जाती है काफी ज्यादा वायरल। इसके बाद आपको पागल बनाने के साथ साथ वो काफी ज्यादा उस वीडियो से पैसे भी कमाता है। अब एक बात सच बताऊं दोस्तों, इस वीडियो में मैंने इस चीज की सच्चाई बताई है, लेकिन ये वीडियो वायरल नहीं होगी क्योंकि आप में से काफी ज्यादा लोग इस चीज को लाइक ही नहीं करेंगे यार। आप तो उस चीज को सपोर्ट करते हैं जो होना मुमकिन ही नहीं है, जो होना इम्पॉसिबल है। तो अगर आप लोग समझदार होंगे, मैच्योर होंगे, तो आप मेरी बात को पूरी तरीके से समझ गए होंगे और इस वीडियो को शेयर करेंगे ताकि ऐसे फेक चैनल्स बंद हो सके जो कि सिर्फ व्यूज के लिए काम करते हैं और पैसों के लिए काम करते हैं। मेरे चैनल पर जाकर आप कोई भी वीडियो देख सकते हैं, हर वीडियो आपको रियल ही मिलेगी।
In the last of the video, energy can't create nor destroy, it can move one place to another and free energy is not exist in whole universe. This is a law of energy.